नमस्कार दोस्तों, gkwithrk YouTube चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप GK के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखने वाले हैं। यदि आप किसी भी तरह की कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा। तो चलिए बिना समय को बर्बाद किए हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्न से। पहला प्रश्न हमारा है, इटली की राजधानी का नाम क्या है? इटली जो है उसकी राजधानी का क्या नाम है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी रोम। इटली की जो राजधानी है रोम है। अगला प्रश्न हमारा देखिए, रिंगिट किस देश की मुद्रा है? ठीक है, रिंगिट जो है किस देश की मुद्रा है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ये मलेशिया। देखिए दोस्तों, मुद्रा से संबंधित प्रश्न जरूर परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए किसी भी देश की जो मुद्रा है आप उसको ध्यान में जरूर रखेंगे। ये रिंगिट किस देश की मुद्रा है, इस प्रश्न को बहुत बार रिपीट किया गया है, इसलिए इसको हम इस, इस वीडियो में लिए हुए हैं। ठीक है, तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ये मलेशिया। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन से खगोलीय पिंड सौर मंडल में शामिल होते हैं? तो देखिए ये जो खगोलीय पिंड ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इनमें से कौन सा है जो सौर मंडल में शामिल होते हैं? तो ये सभी हैं, सूर्य, उल्का पिंड और क्षुद्र ग्रह, ये सभी सभी शामिल हैं। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, देखिए सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह इनमें से कौन सा है? तो सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह जो है वो है गैनीमीड, यानी कि ऑप्शन ये यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं, इनमें से कौन से ग्रह के पास एक भी उपग्रह नहीं स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने है बुध, शुक्र, मंगल। तो ये जितने भी ग्रह हैं इनमें से कौन सा ग्रह है जिसका एक भी उपग्रह नहीं है? ठीक है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बी और सी दोनों के पास, यानी कि बुध और शुक्र के पास एक भी अपना उपग्रह नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? तो पृथ्वी के सबसे निकटतम जो तारा है वो कौन सा है? ऑप्शन आपके सामने है, देखिए सेंटारस, सूर्य, मंगल या फिर शनि। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, देखिए सूर्य, यानी कि पृथ्वी के सबसे निकटतम जो तारा है वो सूर्य है। बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं था या फिर नहीं होगा कि सूर्य जो है एक तारा है। तो जी हाँ दोस्तों, सूर्य जो है एक तारा है और पृथ्वी के सबसे निकटतम तारा है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न की ओर हम बढ़ते हैं, इनमें से दूसरा उच्च भारतीय नागरिक सम्मान कौन सा है? तो ऑप्शन आपके सामने है भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण या फिर उपयुक्त सभी। सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी पद्म विभूषण। ठीक है, जो दूसरा भारतीय उच्च नागरिक सम्मान है, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न देखिए, सिख धर्म के अंदर कुल कितने गुरु इनमें से हुए? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी दस गुरु, यानी कि सिख धर्म के टोटल दस गुरु हुए। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे? ऑप्शन देखिए इस तरह से है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू। सही उत्तर इसका हो जाएगा option C, doctor Sachchidanand Sinha को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था, ठीक है। दसवां नंबर प्रश्न देखिए, इनमें से किसको संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया? ऑप्शन आपके सामने है एच सी मुखर्जी, जवाहरलाल नेहरू, सच्चिदानंद सिन्हा या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सही उत्तर हो जाएगा option D, doctor Rajendra Prasad को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। इसके पहला प्रश्न क्या था? अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो उसका सही उत्तर था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न देखिए, पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री इनमें से कौन सी थी? तो ऑप्शन आपके सामने है मधुबाला, स्मिता पाटिल, नरगिस दत्त या फिर मीना कुमारी। तो देखिए पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री जो थी वो थी ऑप्शन सी नरगिस दत्त, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन से पुरस्कार को भारतीय राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किया जाता है? ऑप्शन आपके सामने है परमवीर चक्र, भारत रत्न, शौर्य चक्र या फिर ये सभी। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी ये सभी, यानी कि परमवीर चक्र, भारत रत्न, शौर्य चक्र, ये सभी राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो क्या सही उत्तर हो जाएगा? Option D. अगला प्रश्न देखिए, किसके जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है? सही उत्तर हो जाएगा ईसा मसीह। क्रिसमस डे जो हम लोग मनाते हैं, क्रिसमस जो मनाते हैं वो ईसा मसीह के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, शिवाजी का राज्याभिषेक इनमें से कौन सी जगह पर हुआ था? ऑप्शन है कलानौर, रायगढ़, आगरा या फिर रायचूर। तो देखिए शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था वो हुआ था रायगढ़ में, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा वेद कर्मकांड प्रधान है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा यजुर्वेद। यजुर्वेद जो है वो कर्मकांड प्रधान है, ठीक है। क्या ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी यजुर्वेद। अगला प्रश्न है, किस दिन को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है? सही उत्तर है नौ फरवरी, सॉरी नौ जनवरी। प्रत्येक साल को राष्ट्रीय प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। कौन सी तारीख को? तो नौ जनवरी को प्रत्येक वर्ष, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रीय खेल दिवस अगस्त को किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो यदि आपको इसका आंसर पता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर के कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और अगर यदि नहीं पता है तो आज आप इसको याद कर लीजिए, ठीक है। तो राष्ट्रीय खेल दिवस अगस्त को किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मेजर ध्यानचंद, ठीक है।
तो मेजर ध्यानचंद के बारे में आपको थोड़ा बहुत भी जानकारी है कि ये कौन थे, किस खेल से ये जुड़े हुए थे, आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे जाके कमेंट कीजिए कि ये किस खेल से जुड़े हुए थे मेजर ध्यानचंद। चलिए देखते हैं कितने लोग सही आंसर कर पाते हैं। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जगजीवन राम की समाधि स्थल इनमें से कौन से स्थान पर है? तो देखिए जगजीवन राम की समाधि स्थल इनमें से कौन से स्थान पर है? ऑप्शन है आपके सामने अभय घाट, समता स्थल, महाप्रयाण घाट या फिर वीरभूमि। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी समता स्थल, जो जगजीवन राम की समाधि स्थल है। ठीक है, अगला प्रश्न है, महिलाओं को मताधिकार देने वाला संसार का पहला देश इनमें से कौन सा है? तो देखिए महिलाओं को मताधिकार देने वाला संसार का पहला देश कौन सा है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड एक ऐसा देश है संसार का जहां पर महिलाओं को मताधिकार देने का काम किया है, पहला देश न्यूजीलैंड है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी देश की राजधानी जकार्ता है? ठीक है, पहला प्रश्न हमारा भी जो था वो राजधानी से था, और ये हमारा बीस नंबर प्रश्न भी इनमें से कौन सी देश की राजधानी जकार्ता है? सही उत्तर हो जाएगा इंडोनेशिया। ठीक है, इंडोनेशिया की जो राजधानी है वो जकार्ता है। अगला प्रश्न है, हड़प्पाकालीन स्थल लोथल इनमें से कौन सी नदी के किनारे स्थित है? ठीक है, तो हड़प्पाकालीन स्थल लोथल जो है किस नदी के किनारे स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी भोगवा नदी। ठीक है, सही उत्तर क्या हो जाएगा? भोगवा नदी। अगला प्रश्न देखिए, संविधान की कुंजी इनमें से किसको कहा जाता है? सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रस्तावना को। प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और रिपीटेड प्रश्न है, ध्यान रखना है आपको। मौलिक अधिकारों की संख्या वर्तमान में कितनी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वर्तमान में जो मौलिक अधिकारों की संख्या है वो है टोटल छः। ठीक है, आ, किसी भी किताब में जो अंडर टेन में हम लोग पढ़े हैं या फिर आप भी देखे होंगे कि हर किताब में मौलिक अधिकार हम लोग का लिखा हुआ रहता है, तो वहाँ से भी आप जान सकते हैं, वहाँ से भी आप बात कर सकते हैं कि हमारा कौन-कौन सा मौलिक अधिकार है। इसमें सिर्फ बताया गया है संख्या कि मौलिक अधिकारों की संख्या जो हमारी है वो कितनी है, तो सही उत्तर है ऑप्शन बी छः मौलिक अधिकार। देखिए, लोदी वंश के संस्थापक का नाम इनमें से क्या था? तो लोदी वंश के संस्थापक का नाम था बहलोल लोदी। और ये जो प्रश्न है इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है और इस प्रश्न का आंसर हमको आप लोगों से चाहिए। मौर्य वंश के बाद इनमें से कौन से शासक या फिर वंश का उदय हुआ? ठीक है, प्रश्न एक बार फिर से सुनिए। मौर्य वंश के बाद इनमें से कौन से शासक वंश का उदय हुआ? कण्व वंश, शुंग वंश, शक वंश या फिर सातवाहन वंश। ये हम आपसे उम्मीद करते हैं आंसर का और उम्मीद है आप लोग दिए देंगे और आप हमको बताएं कमेंट करके कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय। देखते रहिए gkwithrk YouTube चैनल को। धन्यवाद।